दोस्तों, अक्सर कई बार जब हम कोई ऑनलाइन सामान मंगाते हैं या बाज़ार से लाते हैं, जैसे कि जूते, बैग या पर्स, तो उसमें एक छोटा सा पाउच निकलता है। तब आप ज़रूर सोचते होंगे कि ये क्या है और इसका यहाँ क्या काम। तो आपको बता दें कि ये छोटा सा पाउच बहुत काम का होता है और इसका इस्तेमाल नमी को सोखने के लिए किया जाता है। यह छोटा सा पैक नमी सोखने के साथ साथ हवा से पानी के वाष्प को भी सोख सकता है। बता दें कि इसका इस्तेमाल आप कई तरीक़ों से कर सकते हैं। इसका इस्तेमाल चांदी के बर्तन को काला होने से बचाने के लिए कर सकते हैं। silica gel के कुछ पाउच चांदी के बर्तनों में रख दें, इससे हवा में मौजूद नमी को सोख लेगा, जिससे चांदी के बर्तन काले भी नहीं पड़ते हैं। आपने देखा होगा कि हमारे घर की अलमारी में रखी पुरानी किताबों से बदबू आने लगती है। इसका कारण भी नमी ही होती है। silica gel के पाउच को किताबों में रख दें और इससे किताबों की बदबू दूर हो जाएगी। silica gel किसी भी चीज़ की नमी सोखने के लिए इस्तेमाल किया जाता है और ये किसी भी तरह से जहरीला नहीं होता है, क्योंकि इसे निगला जा सकता है। लेकिन इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि आप पैकेट खोलकर खा लें। आपकी जानकारी के लिए मैं यहाँ पर बताऊँ कि इसके खाने से आपके शरीर में डिहाइड्रेशन यानी कि पानी की कमी हो सकती है। कई बार इसे इसके खाने से सांस लेने में भी तकलीफ़ हो सकती है, या फिर ये साथ कहीं पे पास में रखी हो तो सांस लेने में इससे तकलीफ़ हो जा सकती है और साथ ही इससे आपका दम भी घुट सकता है। अगर आपका मोबाइल पानी में गिर जाता है तो आप मोबाइल की बैटरी निकालकर पॉलीथीन बैग में silica gel के पाउच में डालकर एक दो दिन के लिए रख दें। लेकिन अगर बैटरी नॉन रिमूवेबल है तो बस आप मोबाइल स्विच ऑफ करके silica gel के कई सारे पैकेट के साथ फ़ोन को पोंछकर किसी एयर टाइट डब्बे में बंद कर कर रख दे और एक दो दिन के लिए वहीं पर छोड़ दे तो आपका मोबाइल ठीक हो जाएगा। कई लोग इस silica gel का इस्तेमाल कई और कामों में भी करते हैं, जैसे कि एक साथ कई पुरानी फ़ोटो रखने पर चिपक ना जाए तो आप इसके बीच में इनको रख सकते हैं। साथ ही अगर आपको फ़ोन भी पानी में गीला हो चुका है तो इसके ज़रिए फ़ोन का पानी भी सोख सकते हैं। इसके अलावा आप खाने की चीज़ों को नमी से बचाने और इन्हें ज़्यादा दिनों तक फ्रेश बनाए रखने के लिए भी इसका इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि ये जहरीला नहीं होता है। silica gel जहर नहीं होता, फिर भी इस पर डू नॉट ईट और थ्रो अवे जैसी चीज़ें लिखी होती है, क्योंकि जब विदेशों में इसका इस्तेमाल शुरू हुआ था तो बच्चे अक्सर इसे खा जाते थे। इसे खाने से आप मरेंगे तो नहीं, लेकिन गले में अटक गया तो मरने के चांस होते हैं, इसलिए इसे खाने से मना किया जाता है। अगर गलती से आपका बच्चा इसे अपने मुंह में डाल ले तो जल्दी से उसे पानी पिलाए और डॉक्टर के पास ले जाएं। तो दोस्तों ये थी आज की वीडियो। वीडियो पसंद आई तो मेरे यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। मिलते हैं दोस्तों एक नई वीडियो में बड़े इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।